हमारी इस व्यापक दुनिया और उसकी क्रियाएं कुछ भौतिक नियमों पर आधारे थें। इसकी कल्पना एक वैग्यानिक के अलावा किसी और व्यक्ती द्वारा कर पाना थोड़ा मुश्किल है। इन भौतिक नियमों की खोज तो गैलीलियो और न्यूटन के समय से ही प्रारम्ठीक पर उनिस्वी शताब्दी के शुरू होने से लेकर उसके अंत तक हमारे पास कई ऐसे नियम है जो हमारी प्राकृतिक और भौतिक दुनिया के कार्यकलापों की सही व्याख्या कर सकते थे। इनमें कई आज भी हमारी दुनिया को सफलता पूर्वक चला रहे हैं। चलती हुई गाड़ी से हमें कैसे उतरना है, सड़क को मोड देने के लिए ग्रेडियोंट कितनी होनी चाहिए, बिल्डिंग बनाते हुए कॉंक्रीट की स्ट्रेंग्ट क्या होना चाहिए, कितने वो तेज से कितनी करंट बहनी चाहिए, हवाई जहाज के निर्मान में एरोडानामिक सिर्धानतों का कैसे पालन किया जाता है। इनमें से हर चीज के लिए हमारे पास सही सही और ठोस उत्तर हैं। लगभग या अनुमान जैसे शब्दों का हमारी भौतिक दुनिया के नियमों से कोई वास्ता नहीं। वो दुनिया जो हमारी निज्रों के सामने है, जिसकी करिया कलापों को सही सही मापा और तौला जा सकता है। हम शायद अपनी इस दुनिया में खुश रहते अगर उन्नीसमी सदी के वेग्यानिकों की जिग्यासा ने हमारा परिचय हमारी ही भौति दुनिया के उस सुखशम रूप से नहीं कराया होता, जिसे हम पर्मानूओं की दुनिया कहते हैं। यह उन छोटे छोटे कनों की दुनिया थी, जिन्हें हम नंगी आखों से नहीं देख सकते थे। पर जब-जब हमने इनकी दुनिया को जानने की कोशिश की और अपने बलके गुन कुछ और ही थे, जो न्यूटन द्वारा प्रस्थापित। धांचे में नहीं बैठते थे। जब इस रेडियंटी, नलजी के पाटन को बॉडी के टेंप्रिचर के बढ़ने के साथ स्टड़ी किया गया तो उसमें एक विशिष्ट परिमान में फ्रीक्विंसी कमपन की दर और वेवलेंग्थ प्रती तरंग लंबाई में बटे उर्जा के पाटन मिले। पर विविद लंबाई की तरंगों में कितनी विकिरन उर्जा बटी होनी चाहिए, इसका जवाब Classical Physics के पास नहीं था। कई वेग्यानिकों जैसे कर्चॉफ्ट वाइन आदी ने इसे समझने की कोशिश की पर इस प्रयास में पूरी तरह से सफल नहीं हो पाए। आखिर वेग्यानिक मेक्स प्लांक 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 ने ये सुझाया कि ये Thermal Radiation Continuous नहीं बलकी Discreet Packets के रूट में निकलते हैं, जिसे उन्होंने क्वांटर कहा। उन्होंने ये बताया कि हर पां, सकट की अपनी फ्रीक्वेंसी होती है और वह जो उर्जा धारन करता है, उस फ्रीक्वेंसी को एक निश्चित संख्या से गुना करने पर पाया जा सकता है। और इस तरह ब्लाक बॉडी की विकीरन उर्जा के वेरियाबल पाटन को समझा जा सकता है, उनके इस निश्चित स्थिरांग को उन्हें के नाम पर प्लांक्स कॉंस्टन्ट कहा गया। वेग्यानिक मेक्स प्लांक प्लांक का ये कॉंस्टन्ट एच जिसका मानेज 6.63 x 10 to 34 जोल्स सेकंड होता है, ने इस समस्या को सुझातो दिया पर ये प्रती पैकेट उर्जा का फॉर्मूला क्यूं होता है, इसका जवाब प्लांक के पास नहीं था। 19 सदी खत्म होते होते करीब 1898 में जे जे टॉम्सन ने एलेक्ट्रॉन की खोज कर ली थी और 20 सदी के आरंग में परमानूं के स्ट्राक्चर स्वरूप की परिकल्पना जोर पकड़ने लगी थी। परमानूं के नाभित के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन कैसे गूंते हैं, इस पर विचार होने लगे और इसके लिए नए नए मॉडल सुझाए जाने लगे। वेगयानिकों को आकर्शित किया इस प्लानेटरी मॉडल ने। पर इस मॉडल की परिकल्पना क्लासिकल फिजक्स के अनुसार गलत थी। पर इस कॉंट्रिक्शन का कारण बना मैक्सवेल का अलेक्ट्रो मागनेटिक सिध्धांत। इस सिध्धांत के अनुसार अक्सिलरेटिड मोशन में किसी भी गूंते विद्युक भरित कन यानी मूविंग चार्ज पार्टिकल की उर्जा विद्युक चुम्द किया तरंगों के रूप में निकलती है। जिसका मतलब था कि ओबित में गूंता हुआ एलेक्ट्रो जो की एक नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल है अपनी उर्जा को विद्युक चुम्द की या तरंगों के रूप में खोता रहेगा और अंतता स्पाइरल करता हुआ नाभिक में जागिरेगा। बहुत ही कम समय में होगा। इसलिए इस धारणा को सच मानने का मतलब था, आटम को अंस्टेबल मानना, जो की संभव नहीं था। इस समस्या का समाधान निकाला डैनमार्क के वैग्यानिक नीज बॉने, वो हाइडरिजन ग्यास से प्राप्त रेडियेशन स्पेक्ट्रम की लाइनों का अध्ययन कर रहे थे। उन्होंने ये व्याख्यादी की एलेक्ट्रॉन जब अपने ओबिट में गूंता है तो कोई उर्जा विकिरित नहीं करता बलकि वह उर्जा उस समय बाहर छोड़ता है जब वो एक अधिक उर्जा वाले ओबिट से दूसरे कम उर्जा के ओबिट में जम्प करता है। वह इस उर्जा को फोटॉन नामक एक मैसलस पार्टिकल यानी प्रकाशकन के रूप में वह बाहर निकालता है। ये एनजी, पैकेट्स के रूप में होती है, और इस एनम। इका मान निर्धारित करने के लिए बॉने लिया प्लैंक की कलतना का सहारा। उन्हू ने कहा कि हाइडरिजन की स्पेक्ट्रम में प्राफता लग अलग लाइनों की फ्रीक्वेंसी को प्लैंक के कॉंस्टंट से गुना किया जाए तो ओबिट को जंप करने के दोरान एलेक्ट्रॉन द्वारा बाहर छोडी गई उर्जा का हिसाब लगाया जा सकता है। प्लैंक द्वारा दिया गया स्थिरांत कॉंस्टंट और इसका मूल्य वालियू एक ऐसा गनितिय चमतकार था जिसने ब्लाक बोडी रेडियेशन को भी एक्स्प्लेंग किया और बॉने इसकी मदद लेते हुए प्लैनेटरी मॉडल के द्वारा हाइडरिजन गास की स्पेक इस अजीब से सवाल का उतना ही अजीब जवाब भी जवाब था कि ओबिट में गूनते वक्त एलेक्ट्रोन एक पार्टकल या मैटर की तरह व्यवहार करता है और ये जवाब जब सवेग्यानिक ने ढूंधा उसका नाम था दब्रॉगली और ब्रॉगली दब्रॉगली की इस धारणा से पहले आइंस्टाइम ने 1905 में एक प्रांतिकारी धारणा पहले ही दे दी थी कि प्रकाश की तरंगे एक कनो के समुह की तरह व्यवहार करती हैं आइंस्टाइम की ये धारणा प्रायोगिक तोर पर भी सही पाई गई जब प्रकाश की तरंगे एक मेटल घातूप के प्लेट पर डाली गई तो उससे इलेक्ट्रोन बाहर निकल पड़े जिनको अलेक्ट्रक करंट के रूप में मेज़र भी किया गया आइंस्टाइम ने इसकी व्याख्या इस तरह से कीक की प्रकाश एक पार्टिकल के रूप में मेटल से टक्रा कर अपनी उर्जा एलेक्ट्रोन को दे देता है और उस उर्जा को लेकर एलेक्ट्रोन मेटल से बाहर निकल जाता है आ, इंस्टाइम का ये सिध्धान्त फोटो अलेक्रक अफेक्ट के नाम से मशवूर हुआ जिसके लिए उन्हें नोबल प्राइस से भी नवा जा गया फोटो अलेक्रक अफेक्ट के कई उदाहरन हमाम जिन्दगी में हर रूज देख सकते हैं, खासकर फोटो सेंसर्स से जुड़े किसी भी अप्लिकेशन में इसका अनुभव किया जा सकता है आइंस्टाइम की इस अवधारना के बाद ली, जी एच्टी वेव के फोटोन के रूप में यानी माटर की तरह व्यवहार करने में कोई संदेह नहीं रहा उधर दब्रॉगली ने अपनी परिकल्पना को एक गनिती अरूप दिया था जिसमें उन्होंने कहा कि एलेक्ट्रॉन जब एक वेव की तरह व्यवहार करेगा तो उसका वेवलेंग्थ प्लैंक्ट के कॉंस्टन को उसके मेमेंटन से डिवाइड करने पर प्राप्थ होगा एलेक्ट्रॉन कनो के इस वेव नीचर को दब्रॉगली ने 100 एलेक्ट्रॉन वॉल्ट की उर्जा वाले एलेक्ट्रॉन के क्रिस्टल डिफराक्शन द्वारा साबित किया जहां उन्हीं किसी वेव की तरह ही एलेक्ट्रॉन के भी डिफराक्शन पाटन मिले तो ब्रॉगली के इस सिध्धान्त निवो के अटोमक मॉडल को सही पीटिका दी थी जिसके अनुसार हर ओबिट को एक अलग-अलग मान वालियूग के एनजी लेवल्स के रूप में माना जा सकता है और एलेक्ट्रोन जब उर्जा की उची सतह से निचली सतह पर कुदान करता है तो एनजी एक पाकेट के रूप में रिलूस करता है जो फोटोन यानि लाइट के रूप में दिखाई देती है साथ हे साथ हे धारणा भी प्रयोग के तौर पर सही पाई कई की फोटोन द्वारा योग्य परिमान में उर्जा दिये जाने पर एलेक्ट्रोन निचली सतह से उपरी सतह में भी जा सकता है पर रमानू में उर्जा की विभिन सतहों में एलेक्ट्रोन के होने की परिकल्पना ने एक और आविशकार को जन्म दिया जिसे हम LACR के नाम से जानते हैं आज quantum physics की इस एहम दें से हम सब वाकिफ हैं चाहे वो engineering का क्शेत्र हो या फिर medical science का quantum physics की इस दुनिया में हमने wave को particle और particle को wave की तरह व्यवहार करने की आजादी то दे दी पर कब वो ऐसा करेंगे यानि कब पार्टिकल वेव की तरह व्यवहार करेगा और वेव पार्टिकल की तरह इसका कोई ठोस जवाब हमारे पास नहीं था और ना ही आज है Stern Girl Act नामक वैग्यानिक भी अपने मशहूर Double Slit Experiment द्वारा सिर्फ यहीं साबित कर पाए कि एलेक्रोन का वेव या पार्टिकल के रूट में व्यवहार निश्चित रूट से निर्धारित नहीं किया जा सकता यानि एलेक्रोन का इन में से किसी भी रूट में व्यवहार करना Probability यानि संभावना पर आधारित है तब्रॉगली के Matter Wave, Particle Wave के Wavelength को निर्धारित करने वाले फॉर्मूले, Wavelength Equals HP के आधार पर ये कहा जा सकता था कि अगर पार्टिकल का Momentum बहुत ज्यादा होगा तो Wavelength काफी कम और उस हालत में पार्टिकल का Position काफी हद तक निर्धारित किया जा सकता है क्यूंकि उस वक्ते है एक Point Particle की तरह व्यवहार करेगा दूसरी तरफ, अगर Momentum काफी कम हो तो Wavelength काफी ज्यादा होगा जिसका मतलब था कि Particle Wave की तरह ज्यादा Space Occupy करेगा और एक Wave की तरह व्यवहार करेगा इसे हम इस तरह से समझ सकते हैं, मान लीजिए हम Electron की Position निर्धारित करने के लिए अगर प्रकाश डाले, तो Electron का वास्तुमान इतना हलका होता है कि प्रकाश की तरंगे उसे खिसका देंगी, इसलिए उसके Position को हम Precisely बता नहीं सकते कोश्टक, Wave Particle Duality और Uncertainty से होती हुई Quantum Physics अंततह उस जगेह पहुंची जहां पार्टिकल के Wave Nature और उसके व्यवहार को ठीक से समझने की जरूरत हुई, एक ऐसे Mathematical स्वरूप की आवश्यक्ता महसूस हुई, जो इसे हर तरह से, हर Condition के लिए Define कर सके और Heisenberg के यू, Incitivity Principle देने के ठीक साल भर के अंदर ही श्रोडिंग नामक वैग्यानिक ये गनितिया हल दे दिया जो हर पार्टिकल के Wave Characteristic को बखुबी दर्शा सके और आज 80 सालों के बाद भी श्रोडिंग का Wave Equation अनेक समस्याओं का हल देता चला आ रहा है तब से लेकर आज तक हाला की Quantum Physics किया, तराज जारी है, पर इसमें कुछ नए मोड भी आए है वोके Hydrogen Atom के मॉडल पर काम करने वालों को उस वक्त कुछ नए धारणाओं की जरूरत महसूस हुई जब कुछ Complex Atoms की Spectral Lines को ना पा गया और एक ही Orbit के Electrons के व्यवहार में अंतर पाया गया कुछ दशाओं में ये पाया गया की एक ही Orbit के दो Electrons बाकी सारे मापदंडों में बराबर होने पर भी व्यवहार में अंतर दिखा रहे हैं इसका मतलब था की Electron कनों का कोई और ऐसा गुन है जो तब तक पता नहीं था और ये गुन था Spine यानि Electron का अपने Access पर भी गुनना और फिर ये पाया गया की दो Electrons के बहेवियर में अंतर Spine के अलग-अलग दिशाओ की वजह से भी हो सकता है इसकी मदद लेकर पॉली नाम के वैग्यानिक ने Exclusion का सिध्धान्त दिया जिसके मताबिक कोई भी दो Electron एक ही Quantum स्थिती में नहीं हो सकते अर्थात उनकी उर्जा, Energy, Aave, Momentum और Spine में कहीं न कहीं अंतर होगा Electron के Spine की धारणा ने Quantum Physics को भी एक नया Spine दिया Electron जैसे कनों का Spine पूरा है या आधा Integral और Non-Integral इन दो संभावनाओं को लेकर भी गनित के इस्तेमाल द्वारा एक नए विशय की नीद पड़ी जिसे Quantum Statistics कहते हैं और इसके द्वारा Matter Particle के अलग-अलग व्यवहा रों की व्याख्या करने की कोशिश की गई पर छोटे-छोटे Particles की दुनिया की व्याख्या करने वाली Quantum Physics के गनितिय फॉर्मूलों और धारनाओं का इस्तेमाल कभी-कभी एक बड़े विस्तुमान मास के व्यवहार को समझने में भी किया जा सकता है इसका सुबूर्ट दिया भारत में जिनमें वैग्यानिक सुब्रमन्यम चंद्रशेख आरनिक जिसके लिए उन्हें नोबल प्राइस भी मिला है ऐसी स्थिर अवस्था में आये तारे को वाइट द्वाफ कहते हैं पर पावली का नियम लागू होने के लिए यह जरूरी है कि तारे का वस्तुमान एक निश्चित सीमा से अधिक न हो इस सीमा या लिमिटेशन को चंद्रशेखर लिमिट कहते हैं क्यूंकि इसे निर्धारित करने का काम चंद्रशेखर ने किया था सुब्रमन्यम चंद्रशेखर लेकिन इन सफलताओं के बावजुद आइंस्टाइन क्वान्टम फिजिक्स को परिपूर्ण नहीं मानते थे न तो घोर और उनकी क्वान्टम फिजिक्स की प्रॉबबिलिटी वाली दुनिया को स्वीकार ही कर पाते थे उन्होंने कहा भी था कि God doesn't play dice with the universe यानि भगवान हमारी दुनिया के निर्ने पासे फेक कर नहीं करता कहीं कोई निश्चित पैटन है जिसे हम अब तक नहीं धूंड पाए है इसलिए वह निश्चित लगता है क्या आइंस्टाइन की यह धारणा सही थी कहीं कोई ऐसा नियम है कोई ऐसा सूत्र है जिनसे सारे नियम निकलते हैं चाहे वो भौतिक दुनिया के हूँ या परमानूं की दुनिया के आइंस्टाइन से असहमत रहने वाले भी यह मानते हैं कि Quantum Physics की निव अभी सुग्रिड नहीं है संभावनाओं पर आधारित समीकरणों की मदद से अब तक खाओ यानि कैसे का जवाब तो काफी हद तक इसनी ढूंड लिया गया है पिछले दो दशकों में वैग्यानिक जॉन बेल के गनित पर आधारित कुछ प्रयोगों ने ऐसे ग्रिड संकेट पेफी नाइट इंडिकेशन्स यह हैं जो बहुत द्वारा प्रस्थापित संभावनाओं पर आधारित सुक्षम है